सो ईयर 2018 में एक मूवी रिलीज़ हुई थी, इसका नेम है बर्ड बॉक्स और ये आती साईफाई थ्रिलर और हॉरर की कैटेगरी में। और हाँ, इसमें एलियन वाला चोचला भी है, बट ये बाकी एलियंस मूवी की तरह नहीं है, ये हटके है क्योंकि इसमें हमें एलियन दिखाई ही नहीं देते। लोगों को बस ज़िंदा रहना होता है, इसलिए वो आँख में पट्टी बांध कर घूम रहे होते हैं। खैर, so let start and welcome to series verse. तो मूवी स्टार्ट होती है जहाँ अपने को एक लड़की को दिखाते हैं और इसका नाम होता है मैलोरी, और ये अपने बच्चों से बोलती है कि अगर उन्हें जंगल या पानी में कुछ भी सुनाई देता है तो वो उसे बताएं, पर कुछ भी हो जाए वो अपनी आंख से पट्टी नहीं निकालेंगे। फिलहाल मैलोरी ने अपने बच्चों का नाम नहीं रखा होता और ये उन्हें बॉय और गर्ल के नाम से बुलाती है और इन्हें नदी को पार करके एक सेफ जगह पर जाना होता है और इन्हें हमेशा अपनी आंख में पट्टी बांध कर रखना होता है, नहीं तो इनकी जान को खतरा हो सकता है। और फिर ये लोग अपने ज़रूरत का सारा सामान पैक करते हैं और जर्नी के लिए निकल जाते हैं। नाउ अब अपने को पाँच साल पहले का सीन दिखाया जाता है। मैलोरी एक पेंटर होती है और वो प्रेग्नेंट होती है, बट वो इस बात से ज़्यादा खुश नहीं होती। और यहाँ पर उसकी बहन जेसिका उससे मिलने आती है और ये दोनों टीवी में एक न्यूज़ देखते हैं जिसमें रशिया और साइबेरिया में बहुत से लोग मास सुसाइड कर रहे होते हैं, बट किसी को नहीं पता होता है ऐसा क्यों हो रहा है। और अब ये यूरोप में भी फैलना शुरू हो चुका है। और फिर ये दोनों डॉक्टर लफाम के पास आते हैं मैलोरी के चेकअप के लिए। डॉक्टर को मैलोरी की बातों से लगता है कि वो अपने बच्चों को लेकर ज़्यादा सीरियस नहीं है। सो डॉक्टर बोलती है कि अगर उसे बच्चा नहीं चाहिए तो ये बच्चा किसी और को दे सकती है। बहुत से ऐसे कपल्स हैं जो बच्चों को अडॉप्ट करना चाहते हैं। खैर, तो बाहर आती मैलोरी एक लेडी को नोटिस करती है, वो अपना सर विंडो पर मार रही होती है और वो समझ जाती है कि जो रशिया में हो रहा है वो यहाँ भी स्टार्ट हो गया है। और फिर वो जेसिका को ये बात बताती है और ये दोनों यहाँ से निकलने की कोशिश करते हैं। रास्ते में चारों तरफ अफरा तफरी मची हुई होती है और लोग खुद को मार रहे होते हैं। कुछ टाइम ड्राइव करने के बाद जेसिका पॉजेस्ट हो जाती है और उसकी आंखों का रंग बदल जाता है और इनका कार क्रैश हो जाता है। और फिर ये दोनों बाहर आते हैं। जेसिका मैलोरी को देखती है और खुद को मार लेती है। मैलोरी यहाँ से निकलने की कोशिश करती है बट प्रेग्नेंट होने की वजह से वो गिर जाती है। तभी एक लेडी मैलोरी की मदद करने के लिए आती है। इसका नाम होता है लीडिया। लीडिया का हस्बैंड डगलस उसे ऐसा करने से मना करता है, बट लीडिया उसकी बात नहीं सुनती और मैलोरी की मदद करती है, बट वो भी पॉजेस्ट हो जाती है और वो जलते हुए कार में बैठकर खुद को मार लेती है। तभी वहाँ टॉम आता है और मैलोरी की मदद करता है और फिर ये लोग डगलस के घर पर जाते हैं जहाँ पहले से बहुत से लोग मौजूद होते हैं। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि यहाँ हो क्या रहा है। सभी अपनी अपनी थ्योरी देते हैं, बट इन्हें पता होता है कि बाहर हवा में जो एंटिटी है वो इन्हें दिखाई नहीं देती, बट अगर ये लोग उसे खुले आंखों से देखते हैं तो वो इन्हें पॉजेस कर लेता है और इन्हें इनके दुख दर्द का बहुत भयानक रूप दिखाता है और इन्हें सुसाइड करने के लिए मजबूर कर देता है। ना अब ये लोग घर की सारी ओपनिंग्स पर न्यूज़पेपर लगाकर बंद कर देते हैं ताकि वो क्रीचर अंदर ना आ पाए और कोई भी उन्हें डायरेक्टली अपनी आंखों से ना देख सके। और फिर रात में एक सर्वाइवर आती है और इसका नाम होता है ओलंपिया, और ओलंपिया भी प्रेग्नेंट होती है। खैर, तो ग्रेग बताता है कि घर के चारों तरफ कैमरे हैं, सो वो लोग उन क्रीचर पर नज़र रख सकते हैं। मैलोरी उसे ऐसा करने से मना करती है क्योंकि उन्हें नहीं पता कि कैमरे में से उन्हें देखने पर उन पर कोई असर होगा कि नहीं।
बट ग्रेग बोलता है कि उनमें से किसी न किसी को तो रिस्क लेना होगा। और फिर ग्रेग कैमरे के जरिए मॉनिटर पर नज़र रखता है, बट ये लोग उसे चेयर से बांध देते हैं ताकि अगर उस पर असर हो तो कम से कम वो सुसाइड ना कर पाए। कुछ टाइम बाद ग्रेग को कैमरे में एक हवा का झोंका दिखाई देता है और ग्रेग की आंखें बदल जाती है। उसकी आंखें बाकी विक्टिम्स की तरह हो जाती है और वो खुद को मार लेता है। और सब ऊपर आते हैं तो ग्रेग मर चुका होता है। सो काफ़ी दिन बीत जाते हैं और अब इनका खाना खत्म होने लगा था। सो सब लोग डिसाइड करते हैं कि वो लोग स्टोर जाएंगे और ज़रूरत का सारा सामान लेकर आएंगे। चार्ली बताता है कि वो अपने दोस्त फिश फिंगर के साथ एक सुपरमार्केट में काम करता था, तो वो लोग वहाँ जा सकते हैं, उसे वहाँ की पूरी इन्फॉर्मेशन है। फिर ये लोग अपने कार के विंडोज़ को पेंट कर देते हैं ताकि कोई भी बाहर ना देख सके। और टॉम मैप को देखकर ड्राइव कर रहा होता है और वो बॉडीज़ के ऊपर से ड्राइव करते हुए निकलते हैं। और फिर ये लोग जैसे तैसे करके स्टोर तक पहुंच जाते हैं और ज़रूरत का सारा सामान इकट्ठा करते हैं। डगलस बोलता है यहाँ ढेर सारा सामान है तो उन्हें कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, वो लोग कम से कम एक साल तक यहाँ आराम से रुक सकते हैं। मैलोरी की यहाँ पर कुछ बर्ड दिखाई देते हैं जिसे वो अपने साथ रख लेती है। तभी इन्हें स्टोर के फ्रीजर से किसी की आवाज़ आती है। चार्ली का फ्रेंड फिश फिंगर अंदर बंद होता है और वो इनको अपनी बातों में फंसाकर इनसे गेट खुलवाता है, बट जल्दी इन्हें समझ आ जाता है कि वो पोजीशन में है और वो बाहर निकलने की कोशिश करता है, लेकिन चार्ली उसे फ्रिज के अंदर धक्का देकर खुद को सेक्रीफाइस कर देता है और वो भी मारा जाता है। और फिर ये लोग घर वापस आते हैं। डगलस मैलोरी से अपनी कुछ बातें शेयर करता है कि जैसा वो लोग उसके बारे में सोचते हैं वो वैसा नहीं है। तभी इन्हें कार स्टार्ट होने की आवाज़ आती है। जब वो लोग जाकर देखते हैं तो कार वहाँ नहीं होती और लूसी और फेलिक्स भी घर पर नहीं होते, मतलब वो इन सभी को धोखा देकर कार के साथ भाग गए थे। खैर, तो एक दिन ओलंपिया गैरी नाम के एक बंदे को घर के अंदर ले लेती है और गैरी बताता है कि वो अपने दोस्त कार्ल के घर पर काम करने गया था। तभी कुछ मेंटल घर में घुस आए और वो लोग उन्हें बाहर ले गए और उन्हें क्रीचर को देखने को बोला। सबसे बड़ी बात ये थी कि जब वो लोग अंदर आए थे तो उन्होंने ब्लाइंड फोल्ड नहीं पहना हुआ था, उन्हें इसकी ज़रूरत नहीं थी। वो लोग बाकी लोगों की तरह प्रॉब्लम में नहीं थे, वो लोग खुले आंखों से भी आराम से देख पा रहे थे। उसके दोस्त ने उसकी भागने में मदद की और वो भागता हुआ यहाँ पहुँचा। डगलस को उसकी बातों पर यकीन नहीं होता और वो उसे बाहर जाने के लिए बोलता है। तभी सेलिया उस पर पीछे से हमला करती है और डगलस बेहोश हो जाता है और फिर उसे एक दूसरे रूम में बंद कर दिया जाता है। ओलंपिया मैलोरी को बताती है उसने ग्रेग को अंदर आने इसलिए दिया क्योंकि वो जानते कि बाहर रहकर कैसा लगता है जब कोई भी दरवाज़ा नहीं खोलता। और ओलंपिया मैलोरी से एक प्रॉमिस लेती है कि अगर उसे कुछ हो गया तो उसके बच्चे का ख्याल रखे। और मैलोरी ओलंपिया को उसके बच्चे के लिए एक किटी टॉय गिफ्ट करती है ताकि वो आने वाले बच्चे को दे सके। देन अपने को दिखाते हैं कि ओलंपिया और मैलोरी का लेबर पेन स्टार्ट हो जाता है और दोनों बच्चे को जन्म देती हैं। मैलोरी एक लड़के को जन्म देती है और ओलंपिया एक लड़की को। अदर हैंड अपने को दिखाते हैं कि गैरी जिन मेंटल्स की बात कर रहा था एक्चुअल में वो भी उनमें से एक है और वो अपने बैग से कुछ अजीब से फोटोज़ निकालता है जो कि उन्हीं क्रीचर्स की होती हैं। गैरी मैलोरी के बर्ड्स को फ्रिज में रख देता है और फिर सारे विंडोज से पेपर को निकाल देता है।
डगलस ये सब देख रहा होता है और वो ये बात टॉम को बताता है और फिर टॉम बर्ड्स को फ्रिज से बाहर निकालता है। तभी गैरी उस पर हमला करके उसे बेहोश कर देता है। तभी गैरी को बच्चों की रोने की आवाज़ आने लगती है और गैरी रूम में जाकर विंडोज से पेपर को निकाल देता है, जिससे ओलंपिया पॉजेस्ट हो जाती है। बट सुसाइड करने से पहले वो अपने बच्चों को मैलोरी को दे देती है और फिर खिड़की से कूद जाती है और फिर गैरी सेरिल को भी ज़बरदस्ती इन क्रीचर की तरफ दिखवाता है और फिर सेरिल भी खुद को मार लेती है। डगलस ऊपर आता है और गन से गैरी के शोल्डर पर शूट कर देता है और गैरी उस पर हमला करता है और वो दोनों सीढ़ियों से नीचे गिर जाते हैं और गैरी डगलस को मार देता है। तभी वहाँ टॉम आता है और गैरी को मार देता है और फिर वो मैलोरी और बच्चों को शांत करता है और फिर अपने को पाँच साल बाद का सीन दिखाया जाता है। टॉम और मैलोरी अब साथ होते हैं और अब बच्चे बड़े हो चुके होते हैं। टॉम रेडियो पर एक बंदे से कांटेक्ट करता है और इसका नाम होता है रिक। रिक बताता है कि उनके पास एक जगह है और वो सेफ है, उनके पास ज़रूरत का सारा सामान है, उनकी एक कम्युनिटी है और वो लोग नदी के लास्ट में नीचे हैं। रिक बताता है कि उन तक पहुंचने का सबसे तेज़ तरीका नदी है, बट अगर उनके साथ बच्चे हैं तो ये मुश्किल होगा। जब तक वो लोग पानी में रेबिटा को हिट नहीं करते वो पानी में रहें, बट ये बहुत खतरनाक है, इसलिए उन्हें अपने आँख खोलकर देखना होगा और उन्हें दो दिन लगेंगे। और जैसे ही वो लोग रेबिटा पार करेंगे उन्हें बर्ड्स की आवाज़ सुनाई देगी और उन्हें उनकी आवाज़ को फॉलो करना है और जहाँ पर बर्ड्स की आवाज़ सबसे ज़्यादा होगी वहाँ उन्हें एक दीवार पर एक डोर मिलेगा। टॉम चाहता था कि वो लोग वहाँ जाएं, बट मैलोरी बोलती है कि क्या होगा अगर रिक उनमें से एक होगा। और फिर ये लोग एक घर में सामान इकट्ठा करने जाते हैं, तभी वहाँ पोजेस लोग आ जाते हैं और टॉम मैलोरी को बच्चों को लेकर जाने के लिए बोलता है और फिर टॉम उन्हें रोकने जाता है और उन सबको मार देता है। बट उनमें से एक मैलोरी को देख लेता है और उसके पीछे भागता है और टॉम उन्हें बचाने के लिए अपनी पट्टी निकाल देता है और उन सबको मार देता है। बट टॉम भी पोजेस्ट हो जाता है और फिर टॉम खुद को मार लेता है। मैलोरी समझ जाती है कि अब टॉम मर चुका है और वो डिसाइड करती है कि वो रिक के पास सेफ हाउस में जाएगी और ये वही सीन होता है जो अपने को स्टार्टिंग में दिखाया गया था। खैर, तो इनके जर्नी को चौदह घंटे हो चुके होते हैं और मैलोरी को एक आवाज़ सुनाई देती है जिसमें कोई इसे बोल रहा होता है कि वो अपनी पट्टी हटा सकती है, उसके पास खाना और ब्लैंकेट है। तभी एक आदमी आकर मैलोरी के ऊपर हमला करता है, बट ये उसे जैसे तैसे करके मार देती है। चौबीस घंटों के बाद मैलोरी एक ब्रेक लेने के लिए रुकती है, तभी उसका बोट एक ट्रक से टकरा जाता है और बॉय पानी में गिर जाता है। मैलोरी उसे बचा लेती है, बट इनके खाना और ब्लैंकेट वाला बैग पानी में गिर जाता है। Then Mallory boat किनारे में रोकती है और खाना लेने घर में आती है और वहाँ से खाना और ब्लैंकेट इकट्ठा करती है। तभी मैलोरी को रियलाइज होता है कि वहाँ वो क्रीचर है और वो उसका पीछा करने लगते हैं और मैलोरी फायरिंग कर देती है। फायरिंग की आवाज़ सुनकर गर्ल मैलोरी को ढूंढने के लिए जंगल में निकल जाती है और फिर वो क्रीचर गर्ल के पीछे आता है, बट उससे पहले ही मैलोरी उसे ढूंढ लेती है। और फिर मैलोरी बॉय और गर्ल को बोलती है कि आगे रेबिटा आने वाला है जो इस ट्रिप का सबसे खतरनाक एरिया होने वाला है, इसलिए उनमें से किसी एक को रास्ते की तरफ देखना होगा और उसे रास्ता बताना होगा। गर्ल और बॉय दोनों बोलते हैं कि वो ये काम करेंगे, बट मैलोरी बोलती है कि उनमें से कोई ये काम नहीं करेगा और वो सब कुछ भगवान के भरोसे छोड़ देते हैं। नौ बयालीस घंटे हो चुके होते हैं और वो रेबिटा एरिया आ जाता है जहाँ पानी के तेज बहाव के कारण इनका बोट पलट जाता है। गर्ल किसी तरह बहकर किनारे में पहुंच जाती है, बट बॉय पानी में डूबने लगता है और फिर मैलोरी उसे बचा लेती है और फिर वो लोग किनारे में पहुंच जाते हैं। तभी मैलोरी को बर्ड्स की तेज आवाज़ आने लगती है और वो समझ जाती है कि वो लोग सेफ हाउस तक पहुंच चुके हैं।
और फिर ये लोग आगे बढ़ते हैं और मैलोरी का पैर फंस जाता है और वो बच्चों से अलग हो जाती है। वो क्रीचर बच्चों को फंसाने की कोशिश करता है बट मैलोरी उन्हें बचा लेती है। और फिर वो लोग उस डोर के पास पहुंचते हैं जैसा रिक ने उन्हें बताया था और फिर वो लोग इन्हें अंदर ले लेते हैं और मैलोरी की मुलाकात रिक से होती है। और मैलोरी को पता चलता है कि ये स्कूल एक ब्लाइंड लोगों का स्कूल है और अंदर बहुत से बच्चे और बड़े होते हैं और वो सब ब्लाइंड होते हैं। और फिर मैलोरी की मुलाकात डॉक्टर लफान से होती है और डॉक्टर मैलोरी से उनके बच्चों का नाम पूछती है और मैलोरी यहाँ अपने बच्चों का नाम रखती है टॉम और ओलंपिया और मूवी यहाँ से खत्म हो जाती है। सो वीडियो यहीं एंड होता है। पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना। सो वीडियो को यहीं रैप अप करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।